नमस्कार दोस्तों, अभी इस video में आरबीएससी 2016 class 10 maths का question वन थ्री का सोल्यूशन देखेंगे। इसमें देखिए, एक गांव की ढाणी के 25 परिवारों को प्रतिदिन व्यय निम्न बारंबारता बटन द्वारा दिया गया है। ओके, तो यहाँ पर हमें प्रत्यक्ष विधि द्वारा परिवारों का माध्य व्यय ज्ञात करना है। तो यहाँ पे ऐसी कंडीशन हम अपना क्या बनाते हैं, टेबल बनाते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, प्रेक्षण सारणी कहते हैं। चलिए मैं इसकी प्रेक्षण सारणी बनाता हूँ। तो यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, प्रतिदिन व्यय रुपए में, ठीक है। कितना खर्च करता है, एक तो आपका खर्च करता है, ये यहाँ लिखा जाएगा ओके टेबल में, 25 से 35 खर्च करता है। तो इस ऐसे परिवारों की संख्या कितनी है, तो इसके बीच खर्च करते हैं, ऐसे परिवारों की संख्या है आपकी 3, ठीक है। उसके बाद अगला कितना खर्च करता है आपका, 35 से 45 खर्च करता है, ऐसे परिवारों की संख्या कितनी है, 7 है। उसके बाद आपका 45 से 55 खर्च करता है, कितने, 6। उसके बाद 55 से आपका 65 खर्च करता है, कितना, 6। उसके बाद आपका 65 से 75 खर्च करता है, ऐसे परिवारों की संख्या कितनी है आपकी दोस्तों, 3 है, ठीक है। तो अब ये आपकी क्या बन रही है, यहाँ पे टेबल बन रही है। चलिए लाइनिंग कर देता हूँ मैं। ओके, यहाँ पे आपको किससे ज्ञात कर रहे हैं, अपनी प्रत्यक्ष विधि से ज्ञात कर रहे हैं। तो प्रत्यक्ष विधि में क्या होता है दोस्तों, प्रत्यक्ष विधि का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। प्रत्यक्ष विधि का फॉर्मूला होता है दोस्तों आपका सिग्मा एफ आई एक्स आई बटे सिग्मा एफ आई, जहाँ पर आपका एक्स क्या है, वर्ग चिन्ह है, ये आपकी बारंबारता है। तो देखिए जो परिवार की संख्या वो तो आपकी बारंबारता है। अब आपको इसमें क्या ज्ञात करना है, अपना वर्ग चिन्ह ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या ज्ञात करता हूँ, वर्ग चिन्ह ज्ञात करता हूँ। ये आपका कौन सी एक्सरसाइज में से है, इस चौदह पॉइंट एक एक्सरसाइज का देखिए सांख्यिकी से ये question आया हुआ है। देखिए वर्ग चिन्ह का फॉर्मूला क्या होता है, ऊपरी वर्ग सीमा प्लस निचले वर्ग सीमा बाई टू। तो देखिए वर्ग सीमा क्या होती है, यहाँ पे ये आपकी इसकी निम्न वर्ग सीमा है, ये इसकी ऊपरी वर्ग सीमा, यानी सिंपल सी बात कही जाए तो वर्ग चिन्ह क्या होता है दोस्तों, ये जो दे रखे हैं इन दोनों को ऐड करना है और बाई टू कर देना है। तो इनको ऐड किया तो दोस्तों कितना आ गया, थर्टी आ गया तो यहाँ पे आपका थर्टी निकल गया इसका वर्ग चिन्ह। इस, इसको ऐड करेंगे दोस्तों आएगा आपका तो फोर ज़ीरो, ठीक है। इनको ऐड करेंगे तो आपका आएगा दोस्तों यहाँ पे वन हंड्रेड, वन हंड्रेड में डिवाइड टू करेंगे तो आ गया फाइव ज़ीरो। इनको ऐड करेंगे तो आपका आया आएगा वन ट्वेंटी, ठीक है। वन ट्वेंटी में टू को डिवाइड किया तो सिक्सटी आ गया। इनको ऐड करेंगे तो आपका वन फोर ज़ीरो आएगा। इसमें टू का डिवाइड किया तो सेवन ज़ीरो आ गया, ठीक है। अब हमें क्या ज्ञात करना है दोस्तों, यहाँ पे एफ आई एक्स आई ज्ञात करना है, इनका मल्टीप्लाई ज्ञात करना है। तो देखिए इसका इसका मल्टीप्लाई कितना ये आ गया, इनका मल्टीप्लाई आपका ये आ गया, इनका मल्टीप्लाई हाँ इसका और इसका मल्टीप्लाई, इसका और इसका मल्टीप्लाई। देखिए एक सीध में लिखना चाहिए, लिखने में थोड़ा मेरा नहीं रहा है सीध। तो अब हमें यहाँ पे क्या चाहिए दोस्तों, इन सब का योग चाहिए। तो इनको मैं ऐड करता हूँ तो देखिए ज़ीरो आ गया, उसके बाद बारह सौ चालीस आ गया आपके पास, ठीक है। अब देखिए इसका आपका योग कितना आएगा, question में जितना दे रखा उतना ही आएगा। परिवार की संख्या कितनी है, पच्चीस है, ठीक है। अब हम जानते हैं प्रत्यक्ष विधि से माध्य क्या होता है दोस्तों आपका, सिग्मा एफ आई एक्स आई बट्टे सिग्मा एफ आई, इनका वैल्यू रख देते हैं बारह सौ चालीस बट्टे पच्चीस। ऊपर नीचे देखिए हम फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो नीचे कितना हो गया, हंड्रेड हो गया। यहाँ पे जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो गया, वन के बाद एक ज़ीरो है तो ऊपर क्या आ गया आपका, एक डिजिट के पहले पॉइंट आ गया, यानी फोर नाइन पॉइंट सिक्स इसका आपका माध्य निकल कर आया है। ओके, तो ये दोस्तों आपका पार्ट बी का question है जो कि केवल और केवल कितने नंबर का आता है, दो नंबर का आता है। ओके, ये रहती है आपकी नंबरिंग वन वन से वन फाइव तक के question दो नंबर के पार्ट बी में। धन्यवाद, अगले video में फिर मिलते हैं।